गुड मॉर्निंग हमारे Class-10 के प्यारे बच्चों। आज हम लोग चलेंगे आपका Prose का तीसरा चैप्टर जो चल रहा है आपका TwoStoriesAboutFlying। TwoStoriesAboutFlying का प्यारे बच्चों आज हम लोग Short Answer Type Questions देखेंगे। आज जितना भी Short Answer Type Question दिया गया है प्यारे बच्चों आज हम लोग सभी Short Answer Type Question करेंगे। और इसके पहले इसका हमने पैसेज बेस्ड क्वेश्चन आंसर करा दिए हुए हैं, इसका हिंदी एक्सप्लेनेशन मीन्स हिंदी व्याख्या इसका कंप्लीट करा चुके हैं। इसके साथ साथ आपका Prose का दो चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है, आपकी तीन पोएम कंप्लीट हो चुकी है और आपका जो है सप्लीमेंट्री रीडर का प्यारे बच्चों दो चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो यदि आपने पुरानी क्लासों को नहीं देखे हैं तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको मिल जाएगी, आपकी प्लेलिस्ट मिल जाएगी UP Board Class 10th English new syllabus करके। आपकी प्लेलिस्ट करके कैसे बनी हुई है, UP Board Class 10th English new syllabus करके आपकी प्लेलिस्ट बनी है प्यारे बच्चों। आप वहां से जो है सारी क्लासों को देख सकते हैं, सारी क्लासों को अटेंड कर सकते हैं। स्टार्टिंग से लेकर के जितनी क्लासें अभी तक चली हैं प्यारे बच्चों सभी क्लासें वहां पर मिल जाएंगी। उस प्लेलिस्ट में आपको सारी क्लासें मिल जाएंगी। तो आपका जहां से छूटा है आप वहां से कंप्लीट कर सकते हैं प्यारे बच्चों। तो जल्दी से आ जाते हैं, आज हम लोग इसके Short Answer Type Question को देख लेते हैं। TwoStoriesAboutFlying का जल्दी से हम लोग Short Answer Type Question देख लेते हैं। प्यारे बच्चों यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि Short Answer Type Question दिया हुआ है। Short Answer Type Question यहाँ पर दिए हुए हैं, दस Short Answer Type Question दिए हुए हैं। दसों के एकदम बेहतरीन ढंग से एकदम सटीक उत्तर देने की आज हम लोग कोशिश करेंगे। तो पहले Short Answer Type Question पे आ जाते हैं, देखते हैं पहला Short Answer Type Question क्या है। और एक बात, हाँ, हो सकता हो आपका पच्चीस वर्ड से अधिक हो सकता है या फिर दस वर्ड बीस वर्ड में भी आपका कंप्लीट उत्तर हो सकता है। आप उसके चक्कर में ना पड़ेंगे कि सर जी ये दस वर्ड का हुआ है या पंद्रह वर्ड का है या फिर चालीस वर्ड का पहुंच गया है सर जी जो है, इसके चक्कर में ना पड़ेंगे, क्योंकि उत्तर आपका जो है सटीक उत्तर होना चाहिए। वो दस वर्ड में हो रहा है, बीस वर्ड में हो रहा है, कितने में हो रहा है उससे नहीं मतलब है। Short Answer Type में सिर्फ आपको सटीक उत्तर चाहिए होता है। ये बात दिमाग में आप बना लो। कई बच्चे जो है मैसेज करते हैं, कई बच्चे इस बारे में जो है उनके दिमाग में दुविधा चलती है कि उसमें पच्चीस वर्ड दिया रहता है तो पच्चीस वर्ड को ही जो है दिमाग में कॉन्सेप्ट बना लेते हैं। वो पच्चीस वर्ड नहीं दिया होता है, वो पच्चीस वर्ड के नीचे लिखना होता है, मीन्स पच्चीस वर्ड से कम होना चाहिए। बट आपका उत्तर यदि जो है पच्चीस वर्ड से ज़्यादा भी हो रहा है, चालीस वर्ड तक आ रहा है, तब भी आपका कोई दिक्कत नहीं है, आप उतने में जो है आपका उत्तर कंप्लीट होना चाहिए। बस आपका उत्तर मिलना चाहिए। जो है Short Answer Type Question में ऐसा प्रश्न ही पूछते हैं कि सटीक आपको उत्तर जिससे मिल सके, तो इसलिए आप लोग उससे परेशान नहीं होंगे कि कितने वर्डों में जा रहा है। तो जल्दी से पहले प्यारे बच्चों पहले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। पहले क्वेश्चन पे चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और Class-10 के सभी बच्चों में शेयर हाउस करेंगे। प्यारे बच्चों ये आपकी जिम्मेदारी है, Class-10 के सभी बच्चों में पहुंचाना ये आपकी जिम्मेदारी है प्यारे बच्चों। तो पहला क्वेश्चन क्या कहता है, पहला क्वेश्चन जरा जल्दी से देख लो। Why was the young seagull afraid to fly? Why means क्यों, वाज मीन्स था, the young seagull means वह जो है छोटा सीगल पक्षी, अफ्रेड मीन्स भयभीत, टू फ्लाई मीन्स उड़ने से। वह छोटा पक्षी भयभीत क्यों था उड़ने से? तो प्यारे बच्चों बताओ, वह सम, छोटा समुद्री पक्षी जो था वह भयभीत क्यों था उड़ने से, वह उड़ क्यों नहीं रहा था? तो इसका क्या रीज़न था जो है, हमने आपको उस समय जब पढ़ा रहे थे चैप्टर का हिंदी एक्सप्लेनेशन हमने किया हुआ था, तो हमने आपको रीज़न बताया था क्यों नहीं उड़ रहा था। किताब में आप पढ़े होगे तो आपको समझ में आ गया होगा कि वह क्यों नहीं उड़ रहा था। तो प्यारे बच्चों क्यों नहीं उड़ रहा था? क्योंकि उसे अपने पंखों पे भरोसा नहीं था, कि उसे डर लग रहा था कि उसके पंख उसे धोखा तो नहीं दे देंगे। मैं उड़ना स्टार्ट किया और पंख जो है फैले ही नहीं, तब तो दिक्कत हो जाएगी। तो उस बात से उसे डर लग रहा था, इसलिए जो है वह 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 उस चीज़ से क्या कर रहा था, डर रहा था, इसलिए वह उड़ नहीं रहा था। तो प्यारे बच्चों इसी के जल्दी से उत्तर को देख लेते हैं। पहले क्वेश्चन का जल्दी से उत्तर देख लेते हैं हम लोग। प्यारे बच्चों यहाँ पर देखिए आपका First Flight Prose है, chapter three, TwoStoriesAboutFlying, UP Board English, Class-10, short answer type question. YouTube आपका क्या हो गया, Diamond Academic Classes. आपके चैनल का नाम क्या हो गया, Diamond Academic Classes. तो प्यारे बच्चों आपको पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा, Why was the young seagull afraid to fly. आपको पहला क्वेश्चन दिख गया। अब जल्दी से इसके उत्तर को हम लोग देख लेते हैं। दी यंग सीगल, वह छोटा सा सीगल पक्षी, वाज अफ्रेड मीन्स भयभीत था, टू फ्लाई मीन्स उड़ने से। वह छोटा सीगल पक्षी उड़ने से भयभीत था, because क्योंकि ही फेल्ट that, वह महसूस कर रहा था, his wings would never support, कि उसके पंख कभी सहारा नहीं देंगे, हिम टू फ्लाई मीन्स उड़ने में। वह क्योंकि उसे इस चीज़ का महसूस हो रहा था कि उसके पंख उसे उड़ने में कभी सहायता नहीं करेंगे, सहारा नहीं देंगे, इसलिए वह क्या था प्यारे बच्चों, भयभीत था उड़ने से, इसलिए वह क्या था, भयभीत था, उड़ नहीं रहा था। एकदम सटीक उत्तर है प्यारे बच्चों, एकदम सटीक से सटीक उत्तर है। न तो बहुत लेंदी बनाने की कोशिश किए हुए, न तो कुछ, सिर्फ आपको जैसे तैयार हो सके आपके दिमाग के जैसे कि चीज़ें कंठस्थ हो जाए, उन सारे उत्तरों को हम लेने की कोशिश करते हैं, उसी प्रकार से उत्तर देने की कोशिश करते हैं। तो प्यारे बच्चों पहला क्वेश्चन का उत्तर क्या हो गया, Why was the young seagull afraid to fly. उड़ने से भयभीत क्यों था? क्योंकि उसे अपने पंखों पे भरोसा नहीं था कि उसके पंख जो है उड़ने में सहायता करेंगे या नहीं करेंगे। तो प्यारे बच्चों इसका उत्तर क्या हो गया, The young seagull was afraid to fly because he felt that his wings would never support him to fly. तो ये हो गया प्यारे बच्चों पहले क्वेश्चन का उत्तर हो गया। अब जल्दी से हम लोग दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर उसके बाद दूसरे के उत्तर पे चलते हैं। प्यारे बच्चों, प्यारे बच्चों आपको दूसरा क्वेश्चन दिख रहा होगा। दूसरा क्वेश्चन क्या है, जल्दी से देखो दूसरा क्वेश्चन क्या है। What did the seagull do, means seagull ने क्या किया, to draw the attention means ध्यान खींचने के लिए, ऑफ his family means अपने परिवार का। उस सीगल पक्षी ने, उस समुद्री पक्षी ने जो है अपने परिवार का ध्यान खींचने के लिए उसने क्या किया हुआ था? तो प्यारे बच्चों वह सोने का नाटक कर रहा था ना, अपने पंखों को पंखों के नीचे पैरों को छुपा करके एक पैर पे सोने की कोशिश कर रहा था ना, सोने का झूठे नाटक कर रहा था ना।
ठीक है, तो नाटक इसलिए कर रहा था ताकि उसके परिवार वाले उसे ध्यान दे जो है, लेकिन फिर भी नहीं ध्यान दिए थे, सिर्फ उसकी माँ ने ध्यान दिया था। तो प्यारे बच्चों सिंपल सा जो है क्वेश्चन नंबर दो है, what did the seagull do. Seagull ने क्या किया, टू ड्रा मीन्स ध्यान खींच, to draw the attention means ध्यान खींचने के लिए, of his means of his family means अपने परिवार का, अपने परिवार का ध्यान खींचने के लिए सीगल ने क्या किया हुआ था। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर दो। जल्दी से प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर दो के उत्तर को हम लोग देख लेते हैं। प्यारे बच्चों आपको क्वेश्चन नंबर दो दिख रहा होगा, what did the seagull do to draw the attention of his family. तो जल्दी से इसके उत्तर को देख लेते हैं। To receive the attention means ध्यान को पाने के लिए, ऑफ his family means अपने परिवार के, अपने परिवार को ध्यान, अपने परिवार के ध्यान को पाने के लिए द यंग सीगल वह छोटा सा सीगल पक्षी, प्रिटेंडेड मीन्स बहाना बनाया, that he is falling as a sleep कि वह सो रहा है। तो अपने परिवार के जो है ध्यान को खींचने के लिए उसने बहाना बनाया कि that he was, he is falling as a sleep means वह सो रहा है। तो सिंपल सा प्यारे बच्चों उत्तर हो गया, एकदम सटीक सा उत्तर क्या हो गया, to receive the attention of his family the young seagull pretended that he is he is falling as a sleep means वह सो रहा है। मीन्स अपने परिवार का ध्यान खींचने के लिए उसने क्या बहाना बनाया हुआ था कि वह सो रहा है। तो इस प्रकार से उसने क्या किया हुआ था, बहाना बनाया हुआ था। प्यारे बच्चों एकदम सटीक उत्तर हो गया। अभी तो छोटा-छोटा आपको उत्तर दिख रहा होगा ना, दस दस पंद्रह बीस वर्ड में जो है, टेंशन ना लो, इससे बड़ा भी उत्तर आपको मिलेगा, ठीक है। अ, कुछ उत्तर ऐसे हैं जिसको, जिसको कंप्लीट करने में थोड़ा सा लेंदी हुआ है प्यारे बच्चों, तो इसलिए जो है ये छोटा-छोटा उत्तर देख करके ज़्यादा खुश ना हो जाओ, आगे अच्छे-अच्छे जो है, अ, क्वेश्चन के जो है आंसर मिलेंगे प्यारे बच्चों, ठीक है। तो क्वेश्चन दो का उत्तर क्या हो गया, to receive the attention of his family the young seagull pretended that he is falling as a sleep. तो ये हो गया प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर दो का उत्तर। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन क्या है, उसका उत्तर क्या होगा प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर तीन प्यारे बच्चों आपको दिख रहा होगा, क्वेश्चन नंबर तीन जल्दी से देखिए क्वेश्चन नंबर तीन क्या है। Why did the young seagull की, अ, वह जो है छोटा सीगल पक्षी वो क्यों अटर मीन्स कहने लगा, अ जॉयफुल स्क्रीम मीन्स एक खुशी की चिल्लाहट, मीन्स उस जो है समुद्री पक्षी से वह उस छोटे से समुद्री पक्षी खुश, अ, समुद्री पक्षी ने खुशी से क्यों चिल्लाने लगा था। स्क्रीम मीन्स होता है चीखना, जॉयफुल मीन्स खुशी से, अटर मीन्स कहना होता है, सीगल मीन्स पक्षी जानते ही हो। वह जो है छोटा सा समुद्री जो पक्षी था खुशी से क्यों चिल्लाने लगा था। तो प्यारे बच्चों कब वह चिल्ला रहा था, जब उसकी माँ उसकी तरफ जो है मछली के टुकड़े को लेके आ रही थी तभी तो चिल्ला रहा था। उसने अपनी माँ को अपनी तरफ आते हुए देखा तब तो स्क्रीम करने लगा, चीखने चिल्लाने लगा जो है खुशी से। तो वही तो उत्तर हो जाएगा उसका ना। इसीलिए कहते हैं चैप्टर को अच्छे से पढ़ा करो, आपको उत्तर खुद मिल जाएगा प्यारे बच्चों। तो जल्दी से देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन का उत्तर क्या होगा। जल्दी से देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन का उत्तर।
यहाँ उत्तर देखिए प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर तीन आपको दिख रहा होगा, उसका उत्तर भी आपको दिख रहा होगा। क्वेश्चन नंबर तीन क्या है? Why did the young seagull utter a joyful scream. तो क्या हो जाएगा? दी यंग सीगल, वह जो है छोटा सा सीगल पक्षी, utter a joyful scream means खुशी से चीखने लगा। बिकॉज मीन्स क्योंकि, ही सॉ हिज मदर, उसने अपने माँ को देखा, coming towards him with a piece of fish, उसकी तरफ आ रही थी, किसके साथ? A piece of fish means मछली के टुकड़े के साथ उसकी माँ उसकी तरफ आ रही थी। ही डिड सो, उसने ऐसा किया, एज क्योंकि, ही वाज वेरी हंग्री, क्योंकि वह बहुत अधिक भूखा था। तो उसने क्यों किया हुआ था? क्योंकि वह बहुत अधिक भूखा था। तो प्यारे बच्चों जो है यहाँ पर जो है आपका उत्तर फिश तक कंप्लीट हो सकता था, हमने इस लाइन को सिर्फ एक्स्ट्रा जोड़े हुए हैं, लेकिन आपका उत्तर with a piece of fish तक उत्तर कंप्लीट हो सकता था। ये लाइन हमने एक्स्ट्रा जोड़े हैं आपको समझने के लिए। तो प्यारे बच्चों ये हो जाएगा आपका उत्तर हो जाएगा। अगर आपको छोटा करना हो तो आप वहां तक फिश तक भी लिख सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं होगी, एकदम सटीक उत्तर होगा। ठीक है, एक लाइन हमने जोड़ा हुआ है आपको समझने के लिए प्यारे बच्चों, तो इसलिए आप लोग उससे परेशान नहीं होंगे। तो जल्दी से देख लेते हैं फिर से एक बार उत्तर। The young seagull utter a joyful scream means वह जो है सीगल पक्षी मीन्स खुशी से चीखने चिल्लाने लगा, क्योंकि ही सॉ his mother, उसने अपनी माँ को देखा, कमिंग टूवर्ड्स हिम, उसकी तरफ आते हुए, with a piece of fish means मछली के एक टुकड़े के साथ। ही did he did so, उसने ऐसा किया, as he was very hungry, क्योंकि वह बहुत अधिक भूखा था। तो प्यारे बच्चों ये हो गया क्वेश्चन नंबर तीन का उत्तर। क्या हो गया क्वेश्चन नंबर तीन का उत्तर? The young seagull utter a joyful scream because he saw his mother coming towards him with a piece of fish. He did so as he was very hungry. तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर तीन का उत्तर। तो प्यारे बच्चों आप उत्तर लिखते समय एक बार स्क्रीनशॉट ले लिया करो और एक बार पूरा वीडियो को देखा करो, एक बार पूरा वीडियो को देख लिया करो, फिर उसके बाद स्क्रीनशॉट आप ले लिया करो बीच बीच में उत्तर का, और उसके बाद जो है आप क्या किया करो, लिखा करो प्यारे बच्चों। इतना करोगे तो जो है आ, तब आपको अच्छे से समझ में आएगा, नहीं तो आप उत्तर लिखने के चक्कर में आपको उत्तर समझ में ही नहीं आएगा कि उसका उत्तर है क्या। तो प्यारे बच्चों ये हो गया आप क्वेश्चन नंबर तीन का उत्तर। और हाँ, क्वेश्चन नंबर चार की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार की तरफ बढ़ने से पहले जो भी बच्चा चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और Class-10 के सभी बच्चों में शेयर करेंगे। प्यारे बच्चों ये आपकी जिम्मेदारी है, Class-10 के सभी बच्चों में पहुंचाना वीडियो को, ये आपकी जिम्मेदारी है। ठीक है, तो जल्दी से हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार प्यारे बच्चों क्या है? How did the young seagull means वह जो है छोटा सा सीगल पक्षी मीन्स कैसे स्टार्ट फ्लाइंग मीन्स उड़ना प्रारंभ करता है, वह छोटा सा सीगल पक्षी कैसे उड़ना प्रारंभ करता है, and overcome his fear of the water, और अपनी जो है पानी पर भय जो था उसका किस प्रकार से विजय प्राप्त करता है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है प्यारा बच्चों, how did the young seagull start flying, वह जो है छोटा सा सीगल पक्षी कैसे उड़ना प्रारंभ करता है, एंड ओवरकम और कैसे विजय प्राप्त करता है his fear मीन्स अपने डर पर, ऑफ द वाटर मीन्स पानी से। तो ये हो गया प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर चार हो गया। तो जल्दी से क्वेश्चन नंबर चार के उत्तर को देख लेते हैं, कैसे वह जो है उड़ना सीखता है, क्योंकि जब उसकी माँ जो है उसकी तरफ भोजन लेके आती हुई है, मीन्स मछली के टुकड़े को लेके आती हैं, फिर रुक जाती हैं, फिर वह जो है आगे बढ़ जाता है, गिरता है नीचे की तरफ, फिर वह वहीं से सीख लेता है। तो ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चार का उत्तर। तो जल्दी से हम लोग देख लेते हैं प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर चार का उत्तर। ये थोड़ा सा लेंदी मुझे लग रहा है, इसका उत्तर थोड़ा सा लेंदी हो गया प्यारे बच्चों। तो जल्दी से क्वेश्चन नंबर चार का उत्तर को देख लेते हैं। प्यारे बच्चों यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर चार दिख रहा होगा, how did the young seagull start flying and overcame his fear of the water. तो जल्दी से देखते हैं इसके उत्तर को, थोड़ा सा लेंदी आपको उत्तर दिख रहा होगा प्यारे बच्चों। इसका उत्तर हमने आपको बताया था पहले ही, उत्तर आपका कंप्लीट होना चाहिए जो है, उससे छोटे और बड़े से आप ध्यान नहीं देंगे। तो क्या हो जाएगा, the young seagull was maddened, वह जो है छोटा सा सीगल पक्षी क्या हो गया था, पागल हो गया था, बाई हंगर मीन्स भूख से, भूख से पागल हो गया था। व्हेन ही डाइव्ड, जब उसने क्या किया, डुबकी लगाया या फिर झपट्टा मारा, at the piece of fish means जो है उस मछली के टुकड़े की तरफ, इन हिज मदर्स बीक, जो उसके माँ के चोचों में, चोंच में था, जो उसके माँ के चोंच में था जो है फिश का टुकड़ा मीन्स मछली का टुकड़ा, उसके लिए उसने क्या किया हुआ था, झपट्टा मारा हुआ था। बट ही फेल आउटवर्ड्स, लेकिन वह बाहर की तरफ क्या हो जाता है, गिर जाता है, एंड डाउनवर्ड्स, और नीचे की तरफ, फिर नीचे की तरफ जाने लगता है, विथ अ लाउड स्क्रीम मीन्स एक तेजी चीख के साथ। फिर वह क्या करने लगता है, जब नीचे गिर जाता है तो तेजी चीख के साथ क्या करने लगता है, नीचे गिरने लगता है। When his mother mother swooped upwards, जब उसकी माँ जो है स्वीप्ड मीन्स होता है झपट्टा मारना, झप, झपट्टा मारी अपवार्ड्स मीन्स ऊपर की तरफ, ही फॉलोड हर, वह उनका पीछा किया, and thus he started flying, इस प्रकार से वह उड़ना क्या कर दिया, प्रारंभ कर दिया, एंड ओवरकेम हिज फियर, और अपने डर पर क्या कर लिया, विजय पा लिया। तो किस प्रकार से डर पर विजय पाया था प्यारे बच्चों, तो वह जो है जब उसकी माँ आई जो है भोजन लेके आई, तो वह जो है डाइव कर दिया था उस पर, मीन्स गोता लगा दिया था जो है भोजन पर, और जैसे जो है उसने डाइव किया मीन्स छलांग लगाया, तो तुरंत जो है वह नीचे गया, नीचे गया तो फिर एक बार फिर जो है उसकी माँ उस पर झपट्टा मारी, तो फिर जो है वह क्या करने लगा, धीरे धीरे उड़ने लगा, तो वहां से उसने उड़ना सीख लिया था। तो ये हो गया प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर चार का उत्तर हो गया। तो क्वेश्चन नंबर चार का क्या, क्या हो गया प्यारे बच्चों उत्तर, the young seagull was maddened by the by hunger when he dived at the piece of fish in his mother's beak, but he fell outwards and downwards with a loud scream. When his mother swooped upwards, he followed her. Thus he started flying and overcame his fear. तो ये हो गया प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर चार का एकदम बेहतरीन सा उत्तर हो गया। ठीक है, अब हम लोग बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ बढ़ते हैं। जल्दी से क्वेश्चन नंबर पांच को देखते हैं क्या है, फिर इसके बाद उसके उत्तर को देखते हैं प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर पांच प्यारे बच्चों आपको दिख रहा होगा, जल्दी से हम लोग क्वेश्चन नंबर पांच को देख लेते हैं। How did seagull express his excitement, seagull ने अपनी उत्साह को कैसे जो है एक्सप्रेस मीन्स व्यक्त किया, कैसे दिखाया। When he saw his mother's bringing food for him, जब उसकी माँ जो है उसके लिए क्या ले रही, लेके आ रही थी, भोजन लेके आ रही थी। मीन्स जब उसकी माँ उसे उसके लिए खाना ला रही थी तब उसने अपने उत्साह को कैसे दिखाया हुआ था। तो प्यारे बच्चों उत्साह, उत्साह को ही दिखाने तो वह नीचे गिर गया था जिससे वह उड़ना सीख गया था। तो जल्दी से हम लोग इसके उत्तर को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच का उत्तर क्या होगा, एकदम बेहतरीन सा सटीक सा उत्तर होगा। प्यारे बच्चों यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर पाँच दिख रहा होगा, उसके उत्तर भी आपको दिख रहा होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या है, how did the seagull express his excitement when he saw his mother bringing food for him. तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर पाँच, इसका उत्तर क्या हो जाएगा, the young seagull express his excitement, वह जो है छोटा सा सीगल पक्षी अपने उत्साह को दिखाया by a joyful scream, means एक खुशी के साथ चिल्लाहट के साथ, जो वह खुशी से चिल्लाया था उसी से तो अपने स्क्रीम को दिखाया, अपने जो है उसने एक्साइटमेंट को दिखाया था। वह खुशी के चिल्लाहट के साथ when he saw his mother, जब उसने अपनी माँ को देखा, पिकिंग अप मीन्स ली हुई है a piece of fish means एक टुकड़ा मछली का। जब उसने देखा अपनी माँ को एक टुकड़ा मछली का ली हुई है तो वह क्या करने लगा था, खुशी से चीखने लगा था। इस प्रकार उसने अपने उत्साह को दिखाया हुआ था। एंड फ्लाइंग अक्रॉस, जो उसकी तरफ उड़ रही थी, to him with it means इसके साथ, इसके साथ जो उसकी तरफ उस जो है इस मछली के टुकड़े के साथ उसकी माँ जो है जो लिए हुए और उसकी तरफ उड़ रही थी, उसी को देख करके उसने क्या किया हुआ था, जॉयफुल स्क्रीम किया हुआ था, मीन्स खुशी से चिल्लाया था। इस प्रकार से उसने अपने उत्साह अपने उमंग को दिखाया। ही लीन्ड, वह झुक गया, आउट ईगरली मीन्स इच्छुक होकर के, वह इच्छुक होकर के नीचे झुक गया। टैपिंग मीन्स थपथपाने लगा, दी रॉक मीन्स चट्टान पर, विथ his feet means अपने पैरों पर से, अपने पैरों से चट्टानों को क्या करने लगा था, थपथपाने लगा था। तो इन सारी चीज़ों से क्या, क्या पता चल रहा था प्यारे बच्चों, तो वह एक्साइटमेंट में है, वह उत्साह में है। एक तो पहली चीज़ वह जो है जॉयफुल स्क्रीम किया हुआ था, मीन्स चीखा चिल्लाया था, मीन्स खुशी के साथ चीखा चिल्लाया हुआ था। दूसरा जो है वह थोड़ा सा झुक गया था और इच्छुक होकर के टाइपिंग करने लगा था, मीन्स थपथपाने लगा था। दी रॉक मीन्स चट्टान पर, विथ his feet means अपने पैरों से उस चट्टान पर क्या करने लगा था, थपथपाने लगा था। तो इससे पता चलता है कि उसका एक्साइटमेंट पता चलता है, उसका जोश जज्बा पता चलता है किस प्रकार से उसके अंदर खुशी थी। तो ये हो गया प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर पांच का उत्तर। फिर से एक बार देख लो क्वेश्चन नंबर पांच का उत्तर क्या है, the young seagull express his excitement by a joyful scream when he saw his mother picking up a piece of fish and flying across to him with it. He, he leaned out eagerly, tapping the rock with his feet. तो ये हो गया प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर पांच का उत्तर। जल्दी से अब हम लोग बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर छह की तरफ, देखते हैं क्वेश्चन नंबर छह क्या है, उसका उत्तर क्या हो गया प्यारे बच्चों। जल्दी से क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ हम लोग बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स प्यारे बच्चों आपको दिख रहा होगा, जल्दी से देख लो क्वेश्चन नंबर छह क्या है। हाउ मच फ्यूल मीन्स कितना ईंधन था, was there in the aeroplane means उस हवाई जहाज में, उस हवाई जहाज में कितना एरोप्लेन, जो है ईंधन था when the writer started flying, जब राइटर क्या करना हुआ था, उड़ना प्रारंभ किया हुआ था। तो प्यारे बच्चों जो है ये दूसरे पार्ट से क्वेश्चन पूछा है, पांच क्वेश्चन जो है पहले पार्ट से पूछा था, पांच क्वेश्चन अब दूसरे पार्ट से पूछेगा। तो अब जो है दूसरे पार्ट का पहला क्वेश्चन क्या है, हाउ मच फ्यूल, कितना ईंधन था, वाज मीन्स था, इन दी द एरोप्लेन, उस जहाज में, when the writer started flying, जब राइटर क्या करना शुरू किया था, उड़ना प्रारंभ किया हुआ था। तो प्यारे बच्चों उतना ही जो है ईंधन था, क्योंकि सटीक ईंधन का मात्रा नहीं दिया हुआ था, सटीक दिया नहीं था कितना ईंधन था, तो उतना ईंधन था जिससे वह इंग्लैंड पहुंच सकता था। बस इतना जो है आपको उत्तर लिखना है, मीन्स इतना सफिशियंट जो है उसमें फ्यूल था कि वह कहाँ पहुंच सकता था, इंग्लैंड पहुंच सकता था, जहां उसकी जर्नी थी, जहां उसकी जर्नी खत्म होती वहां इंग्लैंड वह पहुंच सकता था। तो बस प्यारे बच्चों ये क्वेश्चन नंबर सिक्स का आपका सटीक सा उत्तर हो जाएगा। तो जल्दी से छठे क्वेश्चन का उत्तर देख लेते हैं। तो छठे क्वेश्चन का उत्तर क्या होगा। यहाँ पर प्यारे बच्चों आपको क्वेश्चन नंबर छह दिख रहा होगा, how much fuel was there in the aeroplane when the writer started flying. तो जल्दी से इसके उत्तर को देख लेते हैं प्यारे बच्चों, क्या हो जाएगा। There was sufficient fuel means पर्याप्त मात्रा में फ्यूल था, ईंधन था, in the tanks means tank में, ऑफ द एरोप्लेन, एरोप्लेन के टैंक में जो है पर्याप्त मात्रा में ईंधन था। To reach England means England पहुंचने के लिए, सेफली मीन्स सुरक्षित रूप से, when the writer start flying means जब राइटर ने क्या किया हुआ था, अपनी जो है उड़ना प्रारंभ किया हुआ था। तो जब उड़ना राइटर ने प्रारंभ किया हुआ था तब इतना पर्याप्त ईंधन था उसमें कि वह जो है इंग्लैंड जो है सेफली में सुरक्षित रूप से क्या कर सकता था, पहुंच सकता था। तो प्यारे बच्चों ये हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स का एकदम सटीक सा उत्तर हो गया, एकदम बेहतरीन सटीक सा उत्तर हो गया। तो क्या हो गया, There was sufficient fuel in the tanks of the aeroplane to reach England safely when the writer started flying. तो ये हो गया प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स का उत्तर। अब हम लोग बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सातवें की तरफ देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात क्या है, उसका उत्तर क्या होगा। और हाँ, क्वेश्चन नंबर सात पे चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और Class-10 के सभी बच्चों में शेयर अवश्य करेंगे। प्यारे बच्चों शेयर करना अवश्य आपकी जिम्मेदारी है। और यदि आप हमारे ब्लॉगिंग चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो जैसे नीचे सूरज यादव जौनपुर करके लिखा गया है, आप उसी तरह से यूट्यूब पे सर्च करेंगे प्यारे बच्चों तो आपको मेरा ब्लॉगिंग चैनल मिल जाएगा, आप वहां से भी मुझसे जुड़ सकते हैं। इसी तरह से आपको लिखना है जैसे नीचे लिखा गया है सूरज यादव जौनपुर करके। ठीक है, क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात की तरफ बढ़ जाते हैं हम लोग प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर सात प्यारे बच्चों देखो क्या है, क्वेश्चन नंबर सात जल्दी से देख लेते हैं। What risk did the writer take while flying, means कौन सा रिस्क लिया, जोखिम उठाया, व्हेन वाइल फ्लाइंग मीन्स जब वह उड़ रहा था, जब राइटर मीन्स लेखक उड़ रहा था, मीन्स हवा में उड़ रहा था, तो उसने कौन से चीज़ का जोखिम उठाया हुआ था, एंड वाई और क्यों। इसमें प्यारे बच्चों वाई नहीं दिया हुआ है, लेकिन हिंदी वाले में देखिए क्यों दिया हुआ है, मीन्स वाई का भी प्रश्न रहेगा, मीन्स वाई भी ऊपर इंग्लिश में रहेगा, क्योंकि हिंदी में देखो क्यों लिखे हुए हैं लेकिन इंग्लिश में वाई लिखना भूल गए हैं। तो ये हो जाएगा what risk did the writer take while flying and why और क्यों, मीन्स उड़ते समय लेखक ने क्या खतरा मोल उठाया और क्यों उठाया था, क्योंकि उसे इंग्लैंड पहुंचना था, जो है नाश्ता करना था जो है घर का, इसलिए उठाया था। और क्यों उठा, उसने क्या खतरा उठाया था, उस स्टॉर्मी जो है तूफान में जो है आगे बढ़ने के लिए जो है वह बढ़ने का जो डिसीजन लिया हुआ था वही खतरा उठाया था। तो प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर सात का जल्दी से हम लोग उत्तर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात का उत्तर क्या होगा। प्यारे बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपको सात दिख रहा होगा, what risk did the writer take while flying why. तो देखिए यहाँ यहाँ पर हमने वाई लिख दिया हुआ है, इसलिए लिख दिए हुए हैं क्योंकि उसमें दिया हुआ नहीं था। हिंदी वाले में क्यों दिया हुआ है लेकिन इंग्लिश में नहीं दिया हुआ है, तो इसलिए हमने वाई यहाँ पर लिख दिए हुए हैं प्यारे बच्चों। तो जल्दी से इसके उत्तर को देख लेते हैं। वाई का उत्तर हमने विकास से जोड़ा हुआ है। The writer decided to take, writer ने जो है रिस्क लेने का जो है रिस्क लेने के लिए जो है निर्णय लिया। टू फ्लाई मीन्स रिस्क लेने का जो निर्णय था ये था to fly through the storm means तूफानों के बीच में उड़ना, क्लाउड मीन्स तूफानी बादल के बीच में उड़ना। जो रिस्क था वह क्या रिस्क था, तूफानी बादल के बीच में उड़ना। तो वही हो जाएगा the writer decided to risk to fly through the storm cloud means तूफानी बादल में उड़ने का जो है उन्होंने क्या लिया हुआ था, रिस्क लिया हुआ था। Because क्योंकि ही वांटेड टू एंजॉय, वह आनंद उठाना चाहते थे his holiday, his holiday means अपनी छुट्टियों का, विथ his family means अपने परिवार के साथ, back in England means England में, इंग्लैंड में वो अपने परिवार के साथ जो है छुट्टियां बिताने का आनंद उठाना चाहते थे, इसलिए जो है उन्होंने क्या लिया हुआ था, रिस्क लिया हुआ था। ये हो गया प्यारे बच्चों वाई का उत्तर हो गया, एकदम दोनों का सटीक उत्तर हो गया प्यारे बच्चों, इससे सटीक और कोई उत्तर नहीं हो सकता है। तो क्या हो गया, the writer decided to risk to fly through the storm clouds because he wanted to enjoy his holiday with his family back in England. तो ये हो गया प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर सात का उत्तर। अब हम लोग जल्दी से बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ बढ़ जाते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ क्या है, उसका उत्तर क्या होगा। जल्दी से चलते हैं प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। क्वेश्चन नंबर आठ प्यारे बच्चों क्या है, जल्दी से देखो क्वेश्चन नंबर आठ क्या है। क्वेश्चन नंबर क्या आठ क्या है, why did the writer follow means लेखक ने क्यों पीछा किया the pilot of another plane means दूसरे दूसरे प्लेन दूसरे जहाज के जो है राइट दूसरे जहाज के पायलट को, दूसरे जहाज के पायलट का पीछा क्यों किए हुए थे। तो मीन्स लेखक ने दूसरे जहाज के पायलट का जो पीछा किए थे क्यों किए हुए थे। तो प्यारे बच्चों क्यों किए हुए थे, क्योंकि उसने इशारा दिया होता, हुआ था और उस आ, काले घने बादल से जो है बाहर निकलने के लिए क्या करना था, उसका पीछा ही करना था, क्योंकि उसने कहा हुआ था मेरे पीछे आओ हम तुम्हें सेफली लैंड करा देंगे, तो इसलिए उसने पीछा किया हुआ था। तो ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आठ का उत्तर, why did the writer follow the pilot of another plane means लेखक ने दूसरे जहाज के पायलट का पीछा क्यों किया हुआ था। तो जल्दी से प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर आठ के उत्तर को हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर प्यारे बच्चों आपको क्वेश्चन नंबर आठ दिख रहा होगा, उसका उत्तर भी आपको दिख रहा होगा। जल्दी से क्वेश्चन नंबर आठ को देख लेते हैं। देखिए why did the writer follow the pilot of another plane, तो जल्दी से इसका उत्तर देख लेते हैं। The writer followed means writer ने पीछा किया अनदर एरोप्लेन मीन्स दूसरे हवाई जहाज का, because means क्योंकि he had lost the way वह अपने रास्ते को खो गया था, इन दी स्टॉर्म मीन्स तूफान में, क्योंकि तूफान में अपने रास्ते को खो गया था इसलिए पीछा हुआ किया था। एंड अनेबल And was unable to see anything, और कुछ भी देखने में असमर्थ था, क्योंकि काले बादल थे इसलिए कुछ भी देखने में असमर्थ था, इसलिए उसने क्या किया हुआ था, दूसरे जहाज का पीछा किया हुआ था। तो प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर आठ का सटीक उत्तर क्या हो गया, the writer followed another plane, writer ने दूसरे जहाज का पीछा किया, because means क्योंकि he had lost the way in the storm means तूफान में उसने अपने रास्ते को खो दिया था, and was unable to see anything, और कुछ भी देखने में वह क्या था, असमर्थ था। तो ये हो गया प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर आठ का उत्तर हो गया। तो जल्दी से क्वेश्चन नंबर आठ के एक बार फिर से उत्तर देख लेते हैं। The writer followed another aeroplane because he had lost the way in the storm and was unable to see anything. ये हो गया क्वेश्चन नंबर आठ का उत्तर। अब जल्दी से हम लोग पढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। दो क्वेश्चन और बचे हैं प्यारे बच्चों, ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो ये कंप्लीट नहीं, ये आपका short answer type question complete हो जाएगा। तो जल्दी से प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ क्या है। क्वेश्चन नंबर नौ प्यारे बच्चों आपको दिख रहा होगा कि what did the writer see means लेखक ने क्या देखा, inside the black clouds means उस जो है काले बादल के अंदर। तो राइटर ने उस काले बादल के अंदर क्या देखा हुआ था, तो जल्दी से हम लोग देख लेते हैं प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर नौ का उत्तर देख लेते हैं कि what did the writer see inside the black clouds, उस काले बादल के अंदर जो है लेखक ने क्या देखा हुआ था। जल्दी से क्वेश्चन नंबर नौ के उत्तर को प्यारे बच्चों हम लोग देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ प्यारे बच्चों आपको दिख रहा होगा what did the writer see inside the black clouds, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, दी राइटर सा मीन्स लेखक ने देखा अ ब्लैक एरोप्लेन, एक काली एरोप्लेन को देखा हुआ था, मीन्स जहाज को देखा हुआ था, which had no lights means जिसमें कोई प्रकाश नहीं था, ऑन इट्स विंग्स मीन्स इसके पंखों में, मीन्स उस काले बादल के बीच में जो है राइटर ने क्या देखा था, एक एरोप्लेन को देखा हुआ था जिसके पंखों में कोई प्रकाश नहीं था। The writer could see the face, writer देख सकता था चेहरे को, ऑफ द पायलट मीन्स उस जहाज के चेहरे को देख सकता था, in the black clouds means उस काले बादल में, हु वाज वेविंग जो हिला रहा था, एंड सिग्नलिंग और जो है इशारा कर रहा था, him to follow get out of the storm means इस तूफान से बाहर निकलने के लिए उसका क्या करें हम पीछा करें। जो इस बात को सिग्नल दे रहा था, इशारा कर रहा था कि हम इस तूफान से बाहर निकलने के लिए उसका क्या करें, पीछा करें। तो प्यारे बच्चों यही तो देखा था उसने जो है उस स्टॉर्म में, उस क्लाउडी स्टॉर्म में, तो ये तो देखा था उस जो है तूफानी जो है बादल में, यही तो सारी चीजें देखा हुआ था ना, यही तो जो है वह ब्लैक एरोप्लेन को ही देखा हुआ था ना, तो यही आपका उत्तर हो जाएगा। तो सिंपल सा उत्तर हो गया क्या प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर नौ का उत्तर क्या हो गया, the writer saw a black aeroplane which had no lights on its wings, the writer could see the face of the pilot in the black clouds who was waving and signaling him to follow get out of the storm. तो ये हो गया प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर नौ का उत्तर हो गया। अब हम लोग अंतिम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दस की तरफ बढ़ते हैं। फिर उसके बाद प्यारे बच्चों शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आपका इस चैप्टर का पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। तो जल्दी से क्वेश्चन नंबर दस की तरफ बढ़ते हैं प्यारे बच्चों।
क्वेश्चन नंबर 10 प्यारे बच्चों आपको दिख रहा होगा, लास्ट क्वेश्चन दिख रहा होगा, why did the writer want means लेखक क्यों चाहता था, टू मीट मीन्स मिलना, the pilot of the black aeroplane, उस काले एरोप्लेन के जो है जो पायलट था उससे क्यों मिलना चाहता था। मीन्स लेखक उस हवाई जहाज़ के जो हवाई जहाज़ था, काले रंग का हवाई जहाज़ था, उसके जो है चालक से मीन्स उसके पायलट से क्यों मिलना चाहता था। तो क्यों मिलना चाहता था, क्योंकि उसे सेफली उसने लैंड करा करवाया हुआ था, मीन्स उसे जो है रनवे पे सेफली लैंड लैंड कराया हुआ था, उतारा हुआ था, तो इसलिए उसे धन्यवाद देना चाहता था ना, इसीलिए तो मिलना चाहता था, टू thank him, उसे उसे धन्यवाद देने के लिए। तो यही हो जाएगा प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर 10 का उत्तर हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, why did the writer want to meet the pilot of the black aeroplane, उस काले एरोप्लेन के जो है पायलट से क्यों राइटर मिलना चाहता था, लेखक मिलना चाहता था। तो जल्दी से प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर 10 के उत्तर को हम लोग देख लेते हैं। देखिए इसके बाद लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आपका आ जाएगा, जिसकी 5 लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है। उसके बाद लैंग्वेज स्टडी है, पांचों लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन का आपको अगली क्लास में मिल जाएगा। अगली क्लास मतलब कल तक आपको वीडियो मिल जाएगी उसकी क्लास का। और आज हम लोग अंतिम क्लास, अंतिम जो है इस अंतिम जो है क्वेश्चन नंबर 10 के उत्तर को देख लेते हैं। आज की जो है लास्ट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, कल आपका long answer type question complete हो जाएगा, उसके बाद लैंग्वेज स्टडी का करा देंगे, ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। मीन्स दो वीडियो में और ये चैप्टर आपका कंप्लीट पूरी तरह से हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग क्वेश्चन नंबर 10 का उत्तर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 प्यारे बच्चों आपको दिख रहा होगा, why did the writer want to meet the pilot of the black aeroplane. तो जल्दी से प्यारे बच्चों इसका उत्तर देख लेते हैं हम लोग। लास्ट क्वेश्चन है आज का, आज इस आज के सेशन का अंतिम क्वेश्चन है प्यारे बच्चों। The writer wanted to meet means लेखक मिलना चाहता था, to the meet of the another black aeroplane pilot means जो है दूसरे, आ, फिर से एक बार देखो, दी राइटर वांटेड मीन्स लेखक चाहता था, वांटेड टू मीट मीन्स मिलना, the pilot of another black aeroplane उस काले एरोप्लेन, उस काले जहाज के जो है पायलट से मिलना चाहता था, टू thank him means उसे धन्यवाद देने के लिए। उस काले आ, काले रंग का जो एरोप्लेन था, जहाज था, उसके पायलट से इसलिए मिलना चाहता था, टू thank him means उसे धन्यवाद दे सके, as he had saved the life of the writer, क्योंकि उसने क्या किया हुआ था, राइटर के जीवन को बचाया हुआ था, by helping him come out from in the came out from the storm means तूफान से बाहर निकलने में, तूफान से बाहर निकलने में उसने राइटर के जो है जीवन को बचाया हुआ था, इसलिए उसे वह क्या करना चाहता था, धन्यवाद देना चाहता था। तो प्यारे बच्चों यहाँ thank him तक आपका उत्तर कंप्लीट हो सकता है, इससे तो हमने एक्स्ट्रा जुड़वा दिए हुए हैं। आप black aeroplane to thank him तक भी उत्तर कंप्लीट कर सकते थे, वो आपका सटीक उत्तर होगा। ठीक है, ये दो लाइन हमने एक्स्ट्रा आपसे जुड़वाई हुई है, लेकिन कोई बात नहीं है, आप इसे लिख दोगे तो और अच्छी बात है, लेकिन thank him तक लिखोगे तो वो भी एकदम सटीक उत्तर होगा, कोई गलती नहीं होगी प्यारे बच्चों। यदि आप छोटा करना चाहते हो तो thank him तक लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है आपको। तो क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, the writer wanted to meet the pilot of another black aeroplane, उस काले एरोप्लेन के जो है पायलट से मिलना चाहता था, टू thank him means उसे धन्यवाद देने के लिए। यहाँ तक भी आपका उत्तर कंप्लीट हो सकता था, लेकिन जो है यदि आपको थोड़ा सा और अच्छा बनाना है तो आप इतना लिख सकते हो, As he had save the life of writer, क्योंकि उसने जो है राइटर के जीवन को बचाया हुआ था, by helping him come out from the storm, इस तूफान से बाहर निकलने में। तो ये हो गया प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर 10 का उत्तर और आज का अंतिम क्वेश्चन था ये प्यारे बच्चों। अब कल अगली क्लास में जो है आपको जो है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन इसका मिल जाएगा। और हाँ, इसके साथ साथ जो है आज की क्लास सेशन को यहीं समाप्त करेंगे और उसके साथ साथ आपसे उम्मीद करेंगे आप Class-10 के सभी बच्चों में वीडियो को शेयर हाउस किए होंगे। सभी बच्चों से जो है सभी बच्चों की जिम्मेदारी है कि Class-10 के अपने सभी कोचिंग के हों, स्कूल के हों, कहीं के भी साथी यार हों, सभी बच्चों में शेयर हाउस करना वीडियो को और चैनल के बारे में अवश्य बताना कि जो है आपकी क्लासें अनवरत रूप से चल रही है और लगातार चलती रहेंगी। हाँ, और उसके बाद यदि आप हमारे ब्लॉगिंग चैनल से जुड़ना चाहते हैं, जैसे नीचे सूरज यादव जौनपुर लिखा गया है, उसी तरह आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे मिल जाएगा, आप वहां से भी मुझसे जुड़ सकते हैं प्यारे बच्चों। अब मिलते हैं अगली क्लास में, अगले सेशन में मिलते हैं। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए। लव you all प्यारे बच्चों।